ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों Kalki 2898 AD को रिलीज होकर आज एक महीना पूरा हो गया है। आज 27 जुलाई है और 27 जून को ये फिल्म थिएटर में रिलीज हुई थी। फिल्म का रिव्यू तो मैंने उसी दिन 27 जून को जब फिल्म रिलीज हुई थी तुरंत थिएटर से बाहर आकर गाड़ी में बैठकर वहीं से मैंने वीडियो रिव्यू अपलोड कर दिया था। और फिल्म में जो तीन बातें मुझे प्रॉब्लमेटिक लगी थी उनके बारे में भी मैंने रिव्यू में ही बता दिया था। आप अभी भी हमारा Kalki का रिव्यू देख सकते हैं। उसके बाद में सैकड़ों मित्रों के कमेंट्स आए कि फिल्म में जो मुझे तीन बातें प्रॉब्लमेटिक लगी थी उस पर मैं डिटेल में अलग से वीडियो बनाऊं। पर क्षमा चाहता हूं मित्रों, सच कहता हूं, एक तो मेरा बात करने का ही मन नहीं हो रहा था इसके बारे में। दूसरा, फिल्म रिलीज़ होने के बाद में सोशल मीडिया पर जो कुछ भी चल रहा था ना, <laughs> मतलब जो ब्रेकडाउन वीडियोस बन रहे थे, बनाए जा रहे थे, जो कुछ भी हो, और कुछ भी मनगढ़ंत बातें हमारे ग्रंथों के साथ में जोड़कर सोशल मीडिया पर जो कुछ लोग स्प्रेड कर रहे थे, पता नहीं कौन कर रहा था, पर ऐसी ऐसी बातें भाई सच में सर पकड़ लिया था मैंने। तो मैंने सोचा चलो जो उछल कूद <laughs> मचानी है करने दो, उसके बाद में आराम से आप सब मित्रों के साथ में बैठकर बाद में चर्चा करेंगे। तो आज डिटेल में विस्तार में जो भी जो भी बातें मुझे प्रॉब्लमेटिक लगी थी उनके बारे में अभी हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए, वैसे तो मैंने फिल्म को 7.5 आउट ऑफ 10 स्टार्स दिए थे, क्योंकि एक तो फिल्म के विजुअल्स अच्छे थे, जो पैसा उन्होंने खर्च किया है वो स्क्रीन पर दिख रहा था। एक्शन सीक्वेंसेस जो अश्वत्थामा और भैरवा के बीच के दो एक्शन सीक्वेंसेस थे वो भी बढ़िया थे, बढ़िया तरीके से शूट किए गए थे। और तीसरी बात, जितना मैं टॉर्चर होने का सोच कर गया था उतना फिल्म ने टॉर्चर नहीं किया था। आ, मतलब किया था टॉर्चर, पर जितना सोचकर गया था उतना नहीं किया। हालांकि जितना किया टॉर्चर वो भी इतना भयानक था कि उससे रिकवर होने में ही मुझे लगभग एक महीना लग गया, ऐसा आप कह सकते हैं। <laughs> तभी मैं एक महीने तक इसके बारे में याद भी, फिल्म के बारे में कुछ याद ही नहीं करना चाह रहा था। सीरियसली, भले आपको मजाक लगे पर बहुत ही बेकार ऐसा कुछ एक्सपीरियंस फिल्म ने दिया था। और फिल्म में जो कमियां थी मैं उनकी बात नहीं कर रहा, फिल्म की प्रॉब्लमेटिक थीम के बारे में मुझे ये ख़राब एक्सपीरियंस आया। बाकी जो फिल्म में कमियां थी, जैसे कि दीपिका Deepika Padukone का बहुत ही ज़्यादा ख़राब निम्न स्तर का ऐसा जो परफॉर्मेंस था, जो लिटरली फिल्म में क्रिंज फील हो रहा था वो परफॉर्मेंस देख करके, वो एक बात कह सकते हैं। या फिर Prabhas, उनके साथ में जो कुछ भी ज़बरदस्ती के फ़नी सीन्स उन्होंने डालने का प्रयास किया वो बिल्कुल भी फ़नी नहीं लग रहे थे। उल्टा जैसे Prabhas उनका मजाक उड़ाया गया हो फिल्म में, ऐसा ही लग रहा था लिटरली उन सीन्स को देख करके। सीरियसली, आप हृदय पर हाथ रखकर सोचना, क्या वो सीन्स थे, क्या ज़बरदस्ती का मजाक बना करके रख दिया था उन सीन्स का कॉमेडी के नाम पर। तो वो कमियां अलग बात है, जो प्रॉब्लमेटिक थीम थी उस कारण से मुझे फिल्म ने सबसे ज़्यादा खराब एक्सपीरियंस दिया था।
देखिए, Kalki के बारे में आपने देखा होगा, जब से फिल्म अनाउंस हुई है मैंने कभी भी ऐसी मेरे मन में कोई उत्सुकता फिल्म के बारे में नहीं रही है। इसके दूसरी तरफ आप देखिए, जब तानाजी के बारे में आप देख लीजिए, जब फिल्म को 2017 में अनाउंस किया गया था, केवल पोस्टर उस समय रिलीज़ हुआ था, वो भी ऐसे ही एक जस्ट स्केच टाइप पोस्टर था, कोई प्रॉपर फिल्म का कोई सीन वगैरह नहीं था, ऐसे ही अनाउंस किया गया था। 2017 में मैंने उस पर वीडियो बनाया था। उसके बाद में भी लगभग 18, 19 या 20 वीडियोस मैंने तानाजी के ऊपर बनाए हुए हैं उसे प्रमोट करने के लिए। इसी प्रकार से द कश्मीर फाइल्स के बारे में आप देख कह सक, देख सकते हैं। फिल्म का जब पोस्टर भी रिलीज़ नहीं हुआ था, जस्ट अनाउंस हुई थी फिल्म, तब से लेकर के बाद में लगभग 40-50 वीडियोस मैंने द कश्मीर फाइल्स पर बनाए थे। आरआरआर के बारे में भी आप यही देख सकते हैं, जब केवल S S Rajamouli ji, junior N T R और रामचरण गारू, वो एक साथ में उन्होंने बैठकर एक वीडियो, एक सॉरी एक फ़ोटो केवल पोस्ट की थी आरआरआर को अनाउंस करने के लिए, तब से मैंने आरआरआर को ट्रैक किया था और लगभग 15-20 वीडियोस मैंने आरआरआर के बारे, या उससे भी ज़्यादा, बाद में जब ऑस्कर में फिल्म गई थी, 15-20 नहीं लगभग चालीस पैंतीस चालीस वीडियोस हुए होंगे आरआरआर पर मेरे। तो मैंने हृदय से उन फिल्मों को प्रमोट किया है, क्योंकि कुछ कुछ फिल्में ऐसी होती है जहाँ पर हृदय में एक विश्वास होता है कि भाई यहाँ पर आँख मूंद करके, आँख बंद करके विश्वास कर सकता हूँ, परंतु Kalki के बारे में ऐसा कभी अंदर से हुआ ही नहीं। इसके पीछे इसके पीछे का कारण कोई Deepika Padukone है, उन कास्ट किया गया Deepika Padukone को, वो बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि वो एक बात है, मुझे वो कास्टिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, पर वो अलग विषय है। फिल्म को लेकर मेरा जो विश्वास नहीं था अंदर, उसका मुख्य कारण तो फिल्म के डायरेक्टर है Nag Ashwin. उनकी जो पहली फिल्म थी, लास्ट फिल्म महानटी, जो दक्षिण भारत की एक प्रमुख कलाकार सावित्री जी, उनके जीवन पर उन्होंने बायोपिक बनाई थी महानटी। बायोपिक तो थी, परंतु उसके साथ में ही उन्होंने एक अलग से सब प्लॉट भी फिल्म में ऐड किया था, जिसमें वो समंता के जो पेरेंट्स हैं, एक हिंदू परिवार से दिखाया है समंता के पात्र को, दरिंदे हिंदू पेरेंट्स दिखाए हैं जो बहुत ही रिग्रेसिव ऑर्थोडॉक्स माइंडसेट वाले हैं, मिसोजिनिस्ट, सेक्सिस्ट, रेसिस्ट, ऐसे वो दरिंदे हिंदू पेरेंट्स हैं जिनकी महिलाओं को, पिता की विशेषता महिलाओं को लेकर के बहुत ख़राब सोच है, अपनी बेटी को घर में लूना है वो लूना तक चलाने के लिए वो नहीं देते, और महिलाओं के गाड़ी चलाने को लेकर के भी वो तंज कस रहे हैं। जो बेटी है वो एक क्रिश्चियन लड़के से प्रेम करती है और ऑब्वियसली दरिंदे Hindu parents, sexist, racist, misogynist, regressive, orthodox, ऐसे वो दरिंदे हिंदू पेरेंट्स उसका <laughs> विरोध करते हैं। तो आ, उन जो फिल्म के डायरेक्टर हैं Nag Ashwin जी, तो उनके महान सेक्युलर विचार उसी समय मुझे पता चल गए थे। तो उस कारण से मैंने सोचा कि भाई देखो, हमारे जैसे दरिंदे, रिग्रेसिव, ऑर्थोडॉक्स लोगों का लोगों को फिल्म में उन्होंने एक्सपोज किया था महानटी में, तो भाई हमारे विचार तो मिलते नहीं हैं ऐसे महान सेक्युलर डायरेक्टर से। इसी कारण से इस फिल्म को लेकर के मेरी पहले से ही कोई ऐसी अपेक्षाएं बिल्कुल भी नहीं थी, बिल्कुल भी नहीं थी। और उसके बाद में जब टीज़र वगैरह वो रिलीज़ होते गए, उसके बाद में तो और भी फिल्म से मन ही उठता चला गया। जैसे जैसे वो पहला टीज़र, दूसरा टीज़र, वो पोस्टर्स और प्रोमो और ट्रेलर वन और ट्रेलर टू और सॉन्ग्स वगैरह वो सब देखने के बाद तो हाथ ही जोड़ लिए थे। हर एक जो भी चीज़ वो ड्रॉप करते जा रहे थे उसके साथ में ही मन से वो फिल्म और उठती जा रही थी। सीरियसली कह रहा हूँ मैं तो भाई, मतलब मेरे जैसे दरिंदे रिग्रेसिव ऑर्थोडॉक्स लोगों के विचार तो मिल नहीं सकते ऐसे महान सेक्युलर डायरेक्टर के से, तो इसी कारण से मेरे मन में ऐसी फिल्म से कोई अपेक्षाएं नहीं थी। और जो डायरेक्टर के महान सेक्युलर विचार है वो हम Kalki फिल्म में भी देख सकते हैं। उदाहरण देना हो तो शंबाला का उदाहरण हम दे सकते हैं। अब शंबाला में मैंने रिव्यू में भी इसके बारे में चर्चा की थी। जो बात मुझे प्रॉब्लमेटिक लगी थी, मेरी छोटी बुद्धि को, अब दरिंदा रिग्रेसिव हूँ मैं तो छोटी बुद्धि है मेरी, तो वो बात मुझे प्रॉब्लमेटिक लगी थी कि शंबाला में आप देख लीजिए लगभग विश्व की कई सारी सभ्यताएं उन्होंने दिखाई है। विशेषतः जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स हैं उनके कंट्रोल में शंबाला हमें देखने को मिलता है। कई सारे ट्राइबल कल्चर्स उन्होंने वहाँ पर दिखाए हैं, कई सारी विदेशी सभ्यताएं भी वहाँ पर उन्होंने दिखाई है। और शंबाला मरियम नाम का जो पात्र है उसके कंट्रोल में शंबाला है। मरियम वहाँ पर सबसे मुख्य है, मरियम के कंट्रोल में शंबाला है। कई सारी अलग अलग सभ्यताएं वहाँ पर हमें देखने को मिलती है और बुद्धिस्ट मॉन्क्स का विशेष वहाँ पर प्रभुत्व है। और ऐसे शंबाला में जो वर्जिन सुमति है, वर्जिन, हाँ वर्जिन दिखाया है, वर्जिन सुमति है, वो ऐसे मरियम के द्वारा कंट्रोल्ड शंबाला में जाकर Kalki Avatar को जन्म देने वाली है। हालांकि ये जो शंबाला है वहाँ पर हिंदू संस्कृति का मैंने काफ़ी देखा, कहीं पर भी हिंदू संस्कृति का कोई सिंबल, कोई अस्तित्व, कोई ऋषि मुनि, कोई साधु, जिस प्रकार के से अलग कर अलग अलग जो कल्चर्स दिखाए हैं ना शंबाला में, उनकी वेशभूषा भी प्रॉपर है, अलग अलग वेशभूषाएं आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगी। उनकी वेशभूषा नष्ट नहीं हुई है भविष्य में जा करके, उनके ट्रेडिशंस नष्ट नहीं हुए हैं, उनकी पूजा पद्धतियाँ नष्ट नहीं हुई है, वो सब कुछ बचे हुए हैं। परंतु कोई हिंदू ऋषि, साधु, संत वहाँ पर तपस्या कर रहे हो, अपने ट्रेडिशंस को फॉलो कर रहे हो, अपने पारंपरिक वेशभूषा में हो, वो कम से कम मुझे तो भाई वहाँ पर नहीं दिखा। और मैंने रिव्यू में भी ये बात कही थी कि देखिए, चाहे वैष्णविज़्म हो, सिक्किज़्म हो, शक्तिज़्म हो, जैनिज़्म हो, बुद्धिज़्म हो, गणपत्य पंथ हो, या जो शाक्त संप्रदाय को फॉलो करते हैं, या वैष्णविज़्म के अंडर भी सैकड़ों अलग अलग संप्रदाय हैं, शैविज़्म के अंडर सैकड़ों अलग अलग संप्रदाय हैं, मैं इन सबको एक ही मानता हूँ, सनातन संस्कृति की ही अलग अलग शाखाएँ मानता हूँ। मेरे मन में कहीं पर भी इनको लेकर के ये प्रश्न ही नहीं आ सकता, मैं इनको एक ही मानता हूँ। ऑब्वियसली वामपंथी इनको अलग अलग बांटने में, तोड़ने में लगे हुए हैं, वो तो हमेशा वो प्रोपेगेंडा उनका चलता ही रहता है कि हमारे जो आदिवासी भाई है वो हिंदू नहीं है, ओनम का त्यौहार हिंदू नहीं है, नवरात्रि के बारे में भी ये लोग उन्होंने अभी प्रोपेगेंडा चालू कर दिया कि भाई नवरात्रि भी हिंदू त्यौहार नहीं है, ये कोई religious फेस्टिवल, कोई धार्मिक सण उत्सव नहीं है, ये तो कल्चरल फेस्टिवल है, इसका मतलब इस प्रकार की वो मनगढ़ंत बातें वो कुछ भी वामपंथी करते रहते हैं। या फिर लिंगायत संप्रदाय वो हिंदू नहीं है। इस प्रकार से जितना हो सके वो हिंदुओं को तोड़ने का, बांटने का वो वामपंथी प्रयास करते हैं। वो एक अलग चर्चा का विषय है, वो वहाँ पर अभी हम नहीं जाने वाले। कुल मिलाकर मैं तो बिल्कुल अलग नहीं मानता, पर डायरेक्टर जब किसी बात पर एक स्पेसिफिक अलग से पॉइंट आउट करके दिखा रहे हो, किसी बात पर फोकस करके वो अलग से दिखा रहे हो, तब तो मन में प्रश्न उठता है ना कि भाई वहां पर हिंदू सभ्यता का, ट्रेडिशंस का, संस्कृति का कोई अस्तित्व क्यों नहीं दिख रहा। तो मुझे कम से कम नहीं दिखा भाई वो बात वहां पर। और क्या मतलब डायरेक्टर ये दिखाना चाह रहे थे कि आज से मतलब 2898 AD, आज से इतने वर्षों के बाद में क्या हिंदू संस्कृति इतनी कमज़ोर है कि कली के प्रभाव से वो समाप्त हो गई, बाकी ट्रेडिशंस बच गए, बाकी सभ्यताएं बच गई, बाकी कल्चर्स बच गए, परंतु हिंदी हिंदू संस्कृति इतनी कमज़ोर है कि वो कली के प्रभाव से नष्ट हो गई। मतलब पता नहीं क्या उनका वो दिखाने का उद्देश्य था, क्योंकि आप काशी को भी किस प्रकार से चित्रित किया है आप देखिए। काशी में भी जो मंदिर आदि हमें दिखते हैं वो खंडर हो चुके मंदिर ही उन्होंने दिखाए हैं, अवशेष केवल बचे हुए इर्द गिर्द हमें कहीं कहीं पर दिखाई देते हैं। कोई प्रॉपर काशी में कोई हिंदू संस्कृति को फॉलो कर रहा हो, परंपराओं को फॉलो कर रहा हो, ट्रेडिशंस को फॉलो कर रहा हो, ये कहीं पर भी काशी में भी दिखाई नहीं देता। मंदिर खंडर हो चुके उन्होंने दिखाए हैं। इवन जो भैरवा का पात्र है Prabhas का, वो एक सीन में देखिए, एक पूरा गोल जैसे रथ का पहिया था या कुछ चक्र टाइप वो अपने ऊपर लेता है तो उस पर एक हिंदू सिंबल हमें दिखाई देता है, वो भी एक अवशेष ही था। पूरी फिल्म में हिंदू सभ्यता का कोई अस्तित्व बचा हो ये देखने को नहीं मिलता काशी में भी। हाँ, बचा हुआ कहाँ देखने को मिलता है? वो फिल्म का जो मेन विलन है, अब वो कली है नहीं है, कुछ लोगों के पास में कुछ तर्क होते नहीं, काउंटर आर्ग्यूमेंट होते नहीं, तो कुछ भी बिना सर पैर के कमेंट्स करते रहते हैं कि भाई कमल हसन तो कली नहीं है वगैरह वगैरह। भाई वो कली है नहीं है, इस ये ये बात मैटर ही कहाँ करती है, उससे कोई फिल्म की फिलोसॉफी चेंज नहीं हो जाती। आप मेन बेसिक प्रॉब्लम को समझिए। काशी में कहीं पर सनातन संस्कृति के ट्रेडिशंस, परंपराएं, वेशभूषा आदि उसका कोई अस्तित्व देखने को नहीं मिलता। हाँ, उसका अस्तित्व कहाँ है? केवल केवल फिल्म का जो मेन विलन है वो यास्किन वगैरह जो कुछ भी, उसको आप कली मानिए नहीं मानिए वो एक अलग विषय है। वो प्रॉपर एक मुनि के वेश में पूरा धोती आदि और तपस्यारत, उसको पूरा ध्यान मुद्रा में प्रॉपर दिखाया है तो तपस्या कर रहा है, ध्यान मुद्रा में है वो प्रॉपर। हाँ, वहां पर केवल हिंदू सभ्यता का अस्तित्व बचा हुआ है। और इस पर भी एक बहुत ही घिनौना भद्दा ऐसा काउंटर आर्ग्यूमेंट वामपंथी देते हैं कि भाई रावण भी तो भगवान शिव जी का भक्त था। मतलब किस हद तक का बेहुदा, बिना सर पैर का और निम्न स्तर का यह आर्गुमेंट है, आप सोचिए जरा। जो भी व्यक्ति ऐसा इस प्रकार का आर्गुमेंट देता है उसका बौद्धिक स्तर किस तक हद तक गिर चुका है, आप सोचिए। <laughs> हा? भाई रामायण धर्म की स्थापना का संदेश देता है। प्रभु श्री रामचंद्र जी, उन्हें मर्यादा पुरुषोत्तम कहा जाता है। प्रभु श्री रामचंद्र जी अलग अलग संतों के आश्रमों में जाते हैं। चौदह वर्षों के वनवास में वो अलग अलग संतों के आश्रमों में जाते हैं, संतों से ज्ञान प्राप्त करते हैं, उनके चरणों में बैठकर उनकी सेवा करते हैं। हाँ, ये रामायण है। और दूसरी तरफ जो रावण है उसकी भक्ति में पाखंड दिखाया गया है, वो संतों का अपमान करता है, वो संतों के यज्ञों में हड्डियां डालता है। ये रामायण की, ये रामायण में दिखाया है ना।
रावण को अगर उसके भक्ति में पाखंड दिखाए तो दूसरी तरफ प्रभु श्री प्रभु श्री रामचंद्र जी को सही मायने में धर्म का प्रतीक क्या होता है वो उनके माध्यम से रामायण में दिखाया है। वो प्रभु श्री रामचंद्र जी ने अपनी जीवन लीलाओं के माध्यम से दिखाया है। तो कोई ये जो वामपंथी अपनी फिल्मों में हमेशा कोई निगेटिव कैरेक्टर दिखाते समय जो हिंदू सिंबल्स को उसके शरीर पर दिखाते हैं ना, तो अपने इस घिनौने जो बातें वो अपनी फिल्मों में हिंदू घृणा स्प्रेड करते हैं उसको जस्टिफाई करने के लिए रावण को सामने उदाहरण के रूप में प्रस्तुत करते हैं। ये बहुत ही ज्यादा निम्न स्तर का घटिया बेहुदा बिना सर पैर का ऐसा आर्ग्यूमेंट है। कोई मूर्ख व्यक्ति भी ऐसा आर्ग्यूमेंट नहीं दे सकता जिसके पास में थोड़ा सा भी कुछ सोचने समझने की क्षमता हो ना, वो कभी भी ऐसा आर्गुमेंट सोच भी नहीं सकता। भाई संभव ही नहीं है कि वो इस प्रकार का आर्गुमेंट दे इस बात को जस्टिफाई करने के लिए। चलो कली में आपको वो बात दिखानी थी, ठीक है, कोई बात नहीं। क्या दूसरी तरफ आपने भैरवा में या जो भी फिल्म का मुख्य पात्र है क्या वो कहीं पर ट्रेडिशंस को फॉलो कर रहा है? और चलो भैरवा को आपको शुरुआत में उच्छृंखल दिखाना था, बहुत अच्छी बात है, अच्छा प्लॉट ये बन सकता था कि भाई भैरवा पहले उच्छृंखल था, उसको संस्कृति का कोई ज्ञान नहीं था, कली के प्रभाव में वो सब कुछ भूल चुका था, अपने रीति रिवाज, परंपरा, ट्रेडिशंस वगैरह सब कुछ वो भूल चुका था, पूरी तरीके से भटक चुका था, भ्रमित हो चुका था। भविष्य में जाकर के हिंदू संस्कृति का भी आपको कोई अस्तित्व नहीं दिखाना। हो सकता है कि डेमोग्राफिक चेंजेस के कारण सनातन संस्कृति का कोई अस्तित्व भी ना बचा हो। वामपंथियों ने जो कुछ भी वो हिंदुओं के कल्चरल जेनोसाइड के लिए आज भी प्रयत्न कर रहे हैं, वामपंथी हो, अर्बन नक्सल्स हो, हो सकता है कि उसके कारण 800 वर्षों के बाद में सनातन संस्कृति का कोई अस्तित्व ना बचे। बहुत अच्छी थीम थी ये, दिखाते आप कि भाई भैरवा पहले पूरी तरीके से भटक चुका था, जीवन में संयम, सदाचार, तपस्या, ट्रेडिशंस, परंपराएं, इसका कोई महत्व उसे नहीं पता था। दिखाते आप भैरवा को शुरुआत में ऐसा। बाद में चलो वो अश्वत्थामा से मिलता, आपको अश्वत्थामा को ही उस वो गिल्ट से उसको बाहर निकालना था ना। चलो भैरवा उच्छृंखल था, वो अश्वत्थामा से मिलता है बाद में जाकर के, ये आपको दिखाना था, दिखा देते। अश्वत्थामा बहुत गिल्ट में है कि भाई उसने अधर्म का साथ दिया, इस कारण से वो पश्चाताप में है और उस पश्चाताप की अग्नि में जलकर वो अभी धर्म के मार्ग का महत्व तो चलो समझ गया है सैकड़ों वर्षों के बाद में। और यही बात वो भैरवा को समझाता है कि तुम आज जो उच्छृंखल हो, अपनी सभ्यता संस्कृति के महत्व तुम्हें पता नहीं है, उसके अस्तित्व का महत्व तुम्हें पता नहीं है, परंतु धर्म के आचरण का महत्व क्या है वो अश्वत्थामा उसे समझाते, तब तो वो गिल्ट से बाहर निकलना हुआ ना, क्योंकि अधर्म के आचरण के कारण अश्वत्थामा को जो नुकसान हुआ, जो उसे श्राप मिला, हुँ? तो वो भैरवा को बताता कि धर्म के आचरण का महत्व क्या है। और उसके बाद में भैरवा फिर तपस्या करके, ट्रेनिंग करके, अष्टसिद्धियां, नवनिधियां, अणिमा, गरिमा, लघिमा, जो रिद्धि सिद्धियां है उनको वो शक्तियां कुंडलिनी को जागृत करके, सात चक्रों को जागृत करके, पंच महाभूतों पर नियंत्रण प्राप्त करके वो अपनी शक्तियां जगाता कली से लड़ने के लिए। दिखाते नहीं थीम, कितनी बढ़िया थीम होती है।
पर नहीं, वो सोचना ही नहीं, हमको तो छपरीगिरी को प्रमोट करना है। भैरवा के माध्यम से भी लिटरली छपरीगिरी को प्रमोट किया है। फिल्म में कहीं पर भी वो तपस्या कर रहा हो, योग कर रहा हो, ध्यान कर रहा हो, दिखाते ना, जैसे शक्तिमान में शक्तियां कहां से आई है। अरे भाई, हॉलीवुड की American series Avatar the last Airbender का मैंने कितनी बार उदाहरण दिया है, वहां पर भी वो कुंडलिनी योग से अपनी शक्तियां जागृत कर रहा है। बैटमैन भी भूटान में जाकर के एक आश्रम में जाकर के अपनी शक्तियां जागृत कर रहा है। डॉक्टर स्ट्रेंज भी नेपाल में जाकर के एंशिएंट वन के पास उसके चरणों में उससे उससे ट्रेनिंग लेकर के ध्यान एकाग्रता के माध्यम से अपनी शक्तियां जागृत कर रहा है। इतनी बुद्धि तो हॉलीवुड के फिल्म मेकर्स को भी होती है। और ये क्या दिखा रहे हैं? कर्ण का अस्त्र हाथ में आ गया तो उसकी शक्तियां जग गई। ये कहां से पढ़ लिया? हमारे सभ्यता में जितने भी अस्त्रों का उल्लेख है ना, वो उनके भौतिक आकार में उल्लेख, वो शक्तियां नहीं है, वो शक्तियां मंत्र शक्ति में है। गुरु आश्रम में रहकर उन मंत्र शक्तियों को, सिद्धियों को तपस्या के माध्यम से जागृत किया जाता है, उन मंत्रों पर सिद्धि प्राप्त की जाती है। ब्रह्मास्त्र भी उसकी शक्ति किसी अस्त्र में बाहर से नहीं है, उसके पीछे वो मंत्र पर सिद्धि प्राप्त करके फिर वो ब्रह्मास्त्र की शक्ति को, उसको एक प्रकार से उसका आह्वान किया जाता है उस शक्ति को। एक तीर से तीन तीर बनना, रामायण में जो अलग अलग आपने रामानंद सागर जी के रामायण में भी देखा होगा, वो कोई उन बाणों में शक्तियां नहीं थी, उसके पीछे मंत्र की सिद्धि थी, तपस्या थी, पंचमहाभूतों पर नियंत्रण प्राप्त करना था। ऐसी शक्तियां जगती है। कोई अर्जुन का गांडीव मिल गया और उससे शक्तियां जग गई, कर्ण का कोई अस्त्र मिल गया और उससे शक्तियां जग गई, ये कहां से? भाई हमारी सभ्यता में तो अस्त्रों का तो अलग ही उदाहरण अर्थ बताया है। अर्जुन को भी दिव्यास्त्र चाहिए थे तो वो कहीं पर अस्त्र खोजने नहीं गया, उसने तपस्या की, शिव जी को प्रसन्न किया, शिव जी से दिव्यास्त्र लिए, स्वर्ग में जाकर उन अस्त्रों से अस्त्रों की सिद्धि के बारे में उसने सीखा, ब्रह्मचर्य का पालन किया। अप्सराओं ने उसके ब्रह्मचर्य तोड़ने का प्रयास किया परंतु वो नहीं गिरा, तपस्या में लगा रहा, तब उन अस्त्रों की सिद्धि उसने प्राप्त की। चलो उतना भी आपको नहीं दिखाना था, ठीक है, उसको भी छोड़ दो, कम से कम आपको अश्वत्थामा को गिल्ड से बाहर निकालना था तो भैरवा वहां जाता, धर्म का, धर्म के आचरण का महत्व क्या है वो अश्वत्थामा से सीखता। इसको तो गिल्ड से बाहर निकालना कहते हैं ना कि पश्चाताप की, अधर्म के आचरण से पश्चाताप की अग्नि में सैकड़ों वर्षों से अश्वत्थामा जल रहा था और फिर उसने भैरवा को धर्म के आचरण का महत्व बताया और उससे वो गिल्ड से बाहर निकला कि चलो मैंने सही मार्ग पर किसी को तो लाया। और Kalki Avatar को भी आपको दिखाना है तो आप दिखाते हैं ना किसी ऋषि मुनि तपस्या में रत, उनके घर में Kalki Avatar का जन्म हुआ है। पूरे विश्व में कली के प्रभाव के कारण हिंदू सभ्यता का अस्तित्व समाप्त हो गया है, परंतु उन ऋषि मुनि की तरह जीवन जीने वाले किसी दंपति जिन्होंने तपस्या करके अपने जीवन को सादगी, संयम, सदाचार के आचरण से वो सही रखा है, उनके घर Kalki Avatar का जन्म हुआ। क्योंकि कितने भयानक कली में भी जो व्यक्ति तपस्या में रत हो वो कितना शुद्ध होगा, कितना पवित्र होगा, उसके घर कल, कली अवतार को आप Kalki Avatar को जन्म लेते हुए दिखाते हैं। पर नहीं, इनको तो क्या वर्जिन सुमति, वो मरियम के द्वारा कंट्रोल्ड शंबाला में, जहां पर हिंदू संस्कृति का कोई अस्तित्व ही नहीं, वहां कल Kalki Avatar को दिखाना है। मतलब मुझे तो कम से कम भाई इसमें कोई सेंस दिखाई नहीं दिया। एक और प्रॉब्लमेटिक बात जो फिल्म की, इन्होंने Kalki Avatar को सेकंड कमिंग के साथ में कंपेयर किया है। मतलब सीरियसली, ठीक है डायरेक्टर को अपने वो बहुत महान सेक्युलर है, ठीक है समझ सकते हैं, पर भाई आप कम से कम हमारी सभ्यता को, संस्कृति को छोड़ दो। आपका सेक्युलर ठीक है, आप और महान सेक्युलर बने, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर सनातन संस्कृति के जो मूलभूत सिद्धांत है वो पूरी तरीके से अलग है। अब्राहमिक मान्यताओं के साथ में आप उसको कैसे कंपेयर कर सकते हैं? दोनों की विचारधाराओं में, मूलभूत दर्शन में, सिद्धांतों में आकाश पाताल का अंतर है भाई। सनातन संस्कृति कोई रिलीजन नहीं है, इसकी कोई रिलीजियस ऐसी बुक नहीं है जहां पर बताया गया हो कि आपको कन्वर्ट होना है या आप बिलीवर हो तो आपको ये करना होगा, ये नहीं करना होगा। ऐसे कोई रिलीजियस बुक सनातन संस्कृति की नहीं है। इसके मूलभूत सिद्धांत ही पूरी तरीके से अलग है। और आप सेकंड कमिंग के साथ में कैसे उसको कंपेयर कर सकते हैं? मुझे कम से कम ये बिल्कुल भी सही नहीं लगा। आ, ये तो अभी तो केवल शुरुआत है, आगे देखिए और प्रॉब्लमेटिक बातें क्या है फिल्म में। फिल्म में महाभारत के जो नकारात्मक पात्र हैं उनको अभी के समय में पॉजिटिव साइड में दिखाया है, अश्वत्थामा हो, कर्ण हो। और महाभारत के जो सकारात्मक पात्र है, जिनको धर्म की मूर्ति कहा गया है, उसको तो यहां पर नकारात्मक साइड में दिखाया है। अर्जुन का गांडीव कली के पास में चला जाता है, एंडिंग में वो सुदर्शन चक्र का उल्लेख कर रहा है, कली कमल हसन कली हो या यास्किन हो, जो कुछ भी हो, उसका उल्लेख वो कर रहा है। क्या, क्यों क्यों ये करना है, क्या रीजन क्या है इसके पीछे का? हम्म इंडोनेशिया दुनिया विश्व का सबसे बड़ा मुस्लिम जनसंख्या वाला देश, वो भी क्षत्रिय देव घटोत्कच नाम की फिल्म बनाते हैं, उसमें भी भीम के बेटे घटोत्कच घटोत्कच को उन्होंने सुपर हीरो के रूप में प्रस्तुत किया है। पांडवों को धर्म का प्रतीक बताया है, सत्य का प्रतीक बताया है, और कौरवों को नकारात्मकता का, निगेटिविटी का और जो भी गलत बातें हैं उसका प्रतीक कौरवों को बताया है। इतनी बुद्धि तो इंडोनेशिया वालों के पास भी है यार। भारत के लोगों को तो, इनको तो वामपंथियों ने जो दिमाग में बातें डाल दी उसको स्प्रेड करना है, कर्ण को महान बताना है। और कई लोग तो इतने इस प्रोपेगेंडा में डूब चुके हैं कि वो कहते हैं कि यार सूर्य का पुत्र था, पांडवों का ही भाई था, तो उसको सही दिखा दिया, उसको भी ग्रे शेड्स दिखा दिए, तो क्या प्रॉब्लम है? बात भाई सही, पहली बात तो महाभारत में कर्ण के पात्रों को पूर्ण रूप से नकारात्मक ही दिखाया है। उस, उसके ऊपर आप अमी गणात्रा जी के बहुत सारे पॉडकास्ट है, उसकी डिटेलिंग में मैं नहीं जाऊंगा, वो पॉडकास्ट आप देख सकते हैं। पर मेन बात यहां पर यहां पर देखिए, कर्ण के पात्र का महिमा मंडन क्यों किया जाता है वामपंथियों के द्वारा? सबसे पहले तो ये जो जातिवाद का प्रोपेगेंडा ये लोग स्प्रेड करते हैं ना, उसके लिए कर्ण का उपयोग किया जाता है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लमेटिक बात है। दूसरा, वामपंथियों का हमेशा से ही समाज को तोड़ने के लिए विश्व भर में क्या नैरेटिव होता है? लेफ्टिस्टों का, वामपंथियों का, कम्युनिस्टों का, समाज को अलग अलग वर्गों में बांट दो कि समाज के उच्च वर्ग के जो लोग हैं वो गरीब, किसान, मजदूर, उनको दबा रहे हैं, कुचल रहे हैं, एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, और फिर हाथ में हथियार लेकर के उसके विरुद्ध विद्रोह करो, अनार्की, अराजकता, रेवोल्यूशन, क्रांति, लाल क्रांति वगैरह जो कुछ भी इनका चलता है, उसके लिए वो समाज के गरीब, किसान, मजदूर इनका उपयोग करते हैं वामपंथी, बराबर। इस प्रोपेगेंडा को स्प्रेड करने के लिए कर्ण का पात्र इन्हें बहुत पसंद आता है कि भाई कर्ण तो समाज के पिछड़े वर्ग से था और समाज के उच्च वर्ग के यानी पांडव, भगवान श्री कृष्ण आदि वो तो एक्सप्लॉइट कर रहे थे सबको, और कर्ण का उसके विरुद्ध विद्रोह था, दुर्योधन के साथ में मिलकर उसने तो विद्रोह किया, वो तो क्रांति ला रहा था। ये इनका सबसे मुख्य, इनके नैरेटिव को स्प्रेड करने के लिए कर्ण का उपयोग करते हैं। यही बात आप कर्णन फिल्म में भी देख सकते हैं, धनुष की कर्णन फिल्म। फिल्म के एंडिंग में धनुष का जो कर्ण का पात्र है वो लिटरली फिल्म में, फिल्म के एंडिंग में भगवान श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण के नाम का जो पात्र है उसका गला काटता है, यानी कर्ण के हाथों भगवान श्री कृष्ण की हत्या को सेलिब्रेट किया है उस फिल्म में, मेटाफोर्स का यूज करके, सिंबॉलिक वे में। ये ये मेन प्रॉब्लमेटिक बात है। जो लोग कहते हैं ना कि वो तो सूर्यपुत्र है, पांडवों का भाई है, तो ग्रे शेड्स दिखा दिए, तो क्या भाई बेसिक प्रॉब्लम समझिए। और वैसे भी महाभारत में कर्ण को नकारात्मक ही दिखाया है। ये वामपंथियों ने कुछ कादम्बरिया, कुछ नॉवेल्स वगैरह लिख करके जो कर्ण का महिमा मंडन किया है, उस प्रोपेगेंडा से सबसे पहले तो बाहर निकलिए। और क्या आवश्यकता क्या है? पांडवों को पॉजिटिव साइड दिखाते, कौरवों को निगेटिव साइड दिखाते, क्या प्रॉब्लम है इसमें? क्या प्रॉब्लम है? क्या प्रॉब्लम, क्यों क्यों इसको चेंज करना है? तो देखिए, ऐसी छोटी मोटी तो बहुत सारी और भी प्रॉब्लमेटिक बातें थी, परंतु ये मुख्य मुख्य वो प्रॉब्लमेटिक थीम है Kalki 2898 AD की, जो मेरे जैसे मूर्ख, रिग्रेसिव, ऑर्थोडॉक्स दरिंदे के मन में तो भाई कम से कम मेरे, मुझे मेरे समझ से तो परे हैं ये सारी बातें। हो सकता है कि महान सेकुलर लोगों को ये बातें समझ में आ जाए, उनको पसंद आए, मेरे दिमाग से परे है भाई ये बातें, क्षमा चाहता हूँ। बाकी आ, मैंने जो बातें कही उस पर आपके विचार क्या है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। video देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।